तो आज हम पढ़ेंगे LLP Act 2008 Notes बनाईए Limited Liability Partnership Act 2008 Limited Liability Partnership Act Act 2008 अगर किसी चैप्टर के नोट्स देने होंगे ना तो एक दिन पहले में PDF भेज दिया करूँगा क्लास में आपको प्रिंट मिल जाएगा तो आपको पता रहेगा कि आज लिखना है कि नहीं लिखना वैसे भी नोट्बुक तो ले ही आया करो हान जी Limited Liability Partnership Act 2008 तो ये पार्टनर्शिप कब पैदा हुई और क्यूं पैदा हुई पहले थोड़ी सी इस पे चर्चा कर लेते हैं सबसे पहले हिंदुस्तान में आजादी से पहले जो पार्टनर्शिप चलती थी उसमें कुछ ऐसी खराबियां थी जिनको खतम करने के लिए कंपनी शुरू हुआ क्या खराबि थी बताओ पुरानी पार्टनर्शिप में सबसे बड़ी एक खराबी पुरानी पार्टनर्शिप में थी Unlimited Liability आपने अपने व्यापार में 1,000,000,000 रुपे लगाए और ये जो हम discussion करने जा रहे हैं सर कि पुरानी partnership में क्या खराबी थी ये आज भी व्यापारियों को समझ नहीं आता आज भी लोग वही पुरानी partnership खोलते हैं नजाने क्यों लोगों को LLP से इतना खत्रा है कि पुरानी partnership लोग खोल कर व्यापार करते हैं और उसमें फस जाते हैं पहली खराबी क्या है unlimited liability, तो आपने अपने business में एक करोड रुपे लगाया, उसे एक करोड रुपे लगाने के बाद आपके व्यापार में वो एक के एक करोड रुपे डूब गए, तो वहां तक तो चलो जो लगाया वो चला गया, ना कुछ आया ना कुछ नया गया, आपने व्यापार में जो पैसे लगाये वो यह सोच के लगाये होंगे, ना कि एक करोड रुपे आपका surplus है, व्यापार में लगाने के लिए आपने लगा दिया बात खतम, लेकिन उसे एक करोड रुपे के ऊपर और liabilities बिजनेस में खड़ी हो गई, आपने GST नहीं जमा करा, आप का income tax payable खड़ा हो गया, employee के dues नहीं दिये, सरकार के payments नहीं करी, बिजली के bill बाकी है, वो सब creditor line लगा के खड़े हैं, बिजनेस में पैसे बचे नहीं, बिजनेस की balance sheet negative हो चुकी, तो आपको अपने बंगले को बेच कर पैसे देने पड़ेंगे, यह खतरा है, और यह खतरन पाक है, लोग फिर भी पुरानी partnership चलाते हैं आज भी, उसको दूर करने के लिए नए एक ईश्वर ने अवतार लिया, और भगवान के उस अवतार का नाम था company, company में limited liability होने लगी, और unlimited liability का जो कलेश था, वो खतम हो गया, अब सरकार के dues हो, बिजली का bill बाकी हो, GST बाकी ह तो सबसे हम कह देते हैं, भाई हमारे पास तो पैसे है नहीं, वो हम चुटकुले में क्या बोलते हैं, टीली-ली-ली, हमारे पास पैसे है नहीं, हमारे पास तो पैसे है नहीं, sorry, तो आपके बंगले में अगर आपने दर्वाजों में हीरे भी लगा रखे हैं, तो भी वो वो आपके अपने है, वो परसनल है आपके, कोई परिशानी की बात ही नहीं बात समझा गई जो partnership में क्या हो जाता है? मैं समझा नहीं, उसे क्या कहेंगे क्या? हाँ एक करोड की एसेट है एक करोड की एसेट है एक करोड का फंड है और एक करोड से जाधा लायविलिटी आ गई तो उसे लायविलिटी तो कहेंगे कोई और नाम क्यों देंगे वो भी तो लाइबिलिटी है बस वो सेट आफ नहीं हो पाई वो अभी अनपेड बची है वो सौरी मतलब पार्टनर्शिप की बात कर रहे हैं कंपनी की तो अपने घर बेच के हां मतलब फिर इंसल्वेंसी हो गई पार्टनर की जो क्रेडिटर्स हैं उनका दुर्भाग के उन्होंने हमा है मालो वो भी नहीं है सब इरोड हो गया सब उड़ गया सब खतम हो गया तो फिर किसी को कुछ नहीं देना किसी को कुछ नहीं लेना बस सब देवालिया होगा इंसल्वेंट होगा नमस्ते सौरी कुछ नहीं हो सकता ठीक लेकिन आइम सेंग के इसको दूर करने के लिए किस balance sheet में है यह जो आप देखते हैं न कुछ लोग लंदन भाग जाते हैं अपनी liabilities pay ना करने की वज़ा से NTUA चले जाते हैं European देशों में चले जाते हैं वो इसलिए उनके उपर फिर liability क्यों है मान लोग उनकी कंपनी ने ऐसे लाइबिलिटी नहीं पे कर पा रहे तो फिर उनके उपर पुलिस के उचाप मार रही है कंपनी में तो limited liability होती है तो जब आप कंपनी लोग पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि कंपनियों में एक corporate will नाम का topic होता है अगर आपने इमांदारी से business करा है सब कुछ सई तरीके से करा है फिर liability आती है परसनल तो नहीं देनी आपको कुछ sorry बातकरतम इन लोगों ने धोके करें इन लोगों ने fraud करें इसलिए इनकी personal liability पैदा होई वरना इनकी personal liability नहोती clear तो हम बात कर रहे थे पहली बुराई की जो पुरानी partnership में एक्जस्ट होती थी और वो क्या थी unlimited liability एक दूसरी और और भयानक बुराई क्या थी mutual agency क्या थी मालो हमने गोलगप्पे खाए तो उसके पैसे हमारे के हमने दिये जेब में पैसे थे नहीं तो हमारा मकान बेचके हमने गोलगप्पे के पैसे दिये कोई बात नहीं कम से सबको देने चारों को आपने अपना मकान बेचा 25 लाग रोपे पे कर दी है चलो जिम्मेदारी खतम हुई तो कम से कम अपना निभाया ना लेकिन partnership में कलेश यह है कि mutual agency नियम की वज़े से जो बाकी partners हैं अगर वो पैसा नहीं दे ना है बताओ चार partner में से एक insolvent हो गया तो उसके 25 लाग के भी तीन टुकड़े होंगे और बचे हुए तीन लोग वह बाला पैसा भी देंगे सोची आप यह और बड़ी बुराई है पहली बुराई के घर से पैसे देने हैं दूसरी बुराई घर से अपने नहीं देने दूस शेर ओล्डर ने अपने पैसे देने हैं बस अगर अपने पैसे दे गया थो ठीक नहीं दे गया तो ठीक जो जिंदरी अउसकी ए बस ऐसा नहीं है कि फला ने partner ने परिष्ट ने पैसे नहीं दिया तो उसके भी हम ले बात समझा गई लेकिन मेरा सवाल यह है पूछो 1956 में आख चुकी तो फिर इसकी क्या जरूवत थी दूर तो हो चुकी थी बुराईयां वो ही मैं प्रशन पूछ रहा हूं कि जब partnership act की बुराई कंपनियों ने दूर कर दी partnership act की खराबियां कंपनियों ने खंतम कर दी इसका मतलब partnership के दुख दूर हो गए 1956 तो छोड़ो हर partnership को क्या खोल लेनी चाहिए थी company लेकिन partnership की बुराई तो दूर करी company ने उसकी अपनी कुछ बुराईयां पैदा हो गई कंपनी की क्या बुराई सबसे पहली बुराई company बहुत महंगी चीज़ है सबसे पहली बुराई company के खोलने और खतम करने और चलाने तीनों में बहुत पैसे लगते हैं जैसे फोर example आपको partnership खोलनी हो यह वाली नहीं पुरानी partnership खोलनी हो तो मेरा नजर में maximum 100 या 50 रुपए को खर्च होंगे बस कि अश्यीं कौछ राज्यों में पचास और भास रुपए का रगता कुछ राज्यों में सो रुपए फालाने प्लाने जगा हमने business करा है ज़को सरकार को कूस को देनी हैं कॉहर लग्के वापस आ जाएगी registration प्रिस कहीं 10 रुपए कई 40 रुपए कई 50 रुपए कई 100 रुपए बस अब देखो वो पैसे मच जोड़ना तुम कोट गए ओटो में पैसे लगे है ना पैन खरीदा उसकी इंग खर्चुई वो नहीं रजिस्टेशन फीज उत्तर प्रदेश में आपको बताऊं तो 50 रुपए है पार्टनर्शिप रजिस्टेशन की दिल्ली में सुनेंगे आप तो हैरान रहे जाएंगे फिर ही है तो सर हमने तो देखा था हमारे भाईया ने पार्टनर्शिप खो ली थी उनके तो 5000 रुपए लगे वो हम जैसे प्रोफेशनल खा जाती है पैसा हम भी तो अपनी मेहनत क से पैसे लेंगे आपको कहीं नहीं जाना हम गये का चैरी हमने नोटरी कराया हमने स्टाम पेपर बनाया हमने डॉक्यमेंट यार करा आप से तो कहा बाओ जी यहां साइन कर दो आपकी पार्टनर्शिप खुल गई दो घंटा में समझाया कंपनी खोलने के लिए बड़ा कली से साथ एक बार में अगर अप्लिकेशन देकर अप्रूव हो जाए आपकी तो आप समझिए इश्वर की करपा है आप पर वैसे प्राइम मिनिस्टर ने आजकल कंपनी खोलने के नियम आसान कर दिये हैं लेकिन फिर भी अप्लिकेशन तो देनी पड़ती है तीन दिन इंतज और जीरो हो आपकी कंपनी में लॉस हो रहे हैं तब भी चार्टेड अकाउंटेंट हायर करना पड़ेगा और वो अडिट करेगा कंपल सरी तोर पे तो यह सस्ती जमात तो है नहीं जमात मतलब ग्रॉप औफ पीपल राइट सर समझाया हमें वी और प्रोफेशनल वी एंड कर दिये उसने नए दुख पैदा कर दिये वह ऐसे होता है ना एलोपेथी में वह एक बीमारी तो खतम हो गई दूसरी चिपक क्या गई साइड एफेक्ट से दूसरी बुराई कंपनी की जंजट अंग्रेजी में उसे कहना चाहिए complex management of compliance of law किस बात का जंजट कागस जमा करन हम डिरेक्टर हटाएंगे तो रजिस्टार को फाइल करेंगे अपना office first floor से second floor लेके जाएंगे तो रजिस्टार को बताएंगे हम अपनी company के shareholder को share देंगे तो रजिस्टार को बताएंगे ऐसी SMS relationship है कि घटना घटती बाद में बताना पहले पढ़ता है हम हमारी company में हमारे नहोकर के सरकार के होती है बताएंगे आपने company लोगों ने नहीं पढ़ा पढ़िएगा हर section में लिखा है ये नहीं करोगे तो ये penalty लगेगी इतने दिन में ROC को बताना है नहीं बताओगे तो ये penalty लगेगी अरे आंगन हमारा खेती का हिसाब तुझे दे हम ठीक complexity बेहद है company बंद करना इतना खतरनाक काम है भारत में आपने company खोल ली चार लोगों ने मिलके अब दो लोगों में लड़ाई हो गई वो निकलना चाते हैं company बेद करना चाते हैं तो आप बंद करने म इंसल्वेंसी के आसान कानून जो नई सरकार देश में इस समय है मैं कोई भाजपा कांगरेस नहीं कर रहा जो नई सरकार देश में वो 2014 के बाद ही तो आई 2014 से पहले company खोलना बंद करना दोनों complex थे चलाना तो और बहुत मुश्किल था क्या हम समझ गए ये बात अब एक व्यापारी की नजर से सोचिए सर एक व्यापारी के एंगल से सोचिए सुन नहीं रहा आप उसे देख के क्या होगा मुझे देखो याप ऐसे दी हैं आगे ब रहा बनाता है व्यापारी तो ready-made government बनाने में focus करें यह फिर वह रोसी को काज़ बनाने में focus करें जेल होती है किसे हम烦ाने से काम करने वाला डिरेक्टर जाता है कंपनीयों में इतने कलेश हैं तो क्या हम समझ गए हमारे हिंदुस्तानी व्यापारी को किस बात की आदत है butter खोला दुपान चालalo शट्र गिराया दुकान बंद का और कंपनीयों में मन तो करता है उसको मारू जाके कि कंपनी मेरी है यार मैं बंद कर रहा हूं मेरा मन तो इसका मतलब पहले सुनिए दो एंड समझिए कॉपी मत करिए का कुछ आप प्लीज दस मिनिट कुछ नोट ना करें भाशन का आनंद लें देखिए आप पहले हम थे पार्टनर्शिप पे और यहां से हम मूव हो गए किस पर कंपनी पर पार्टनर्शिप में क्या बुराई थी बताईए अनलिमिटेड लायबिलिटी नोट मत करिएगा लिमिटेड लायबिलिटी चैप्टर छोटा होता न तो अब तक बड़ा चुका होता मैं चैप्टर थोड़ा बड़ा है लिमिटेड लायबिलिटी और दूसरा mutual agency एक की लायबिलिटी दूसरे लोग मिलकर निभाते हैं इन बुराईयों को यहाँ पर दूरी मिल गई खतम हो गई यह बुराईया लेकिन यहाँ पर नई बुराई पैदा हो गई बताओ पहला क्या cost और दूसरा complexity आप मतलब समझगे cost का क्या है incorporation कम से कम 3,000 रुपे में होता है company खोलने का खर्चा वैसे हम लोग तो 15 भी से नीचे नहीं उतरते लेकिन सरकारी फीज जो है आपको बताओ आप तो अपने लोग हैं आप से क्या चिपा न तीन हजार रुपे में आपकी company खुल जाएगी सारे कागजात मिला के digital signature रजिस्टार की फीज इस्टाम पेपर जो भी खर्चा है सब तीन हजार के अंदर ही हो जाएगा कुछ बची जाएंगे थोड़े से पैसे रिक्षा बाड़े के राइट यह कितने में खुल लाई थी पचास रुपिया में दूसरी वो complexity आप समझ गए it is very difficult to manage all the filings in life of a company you need to submit several documents and they do check it अधार में नाम और पैन में नाम मैच नहीं हो रहा यहां कोई देखने वाला नहीं है समझ गए आप तो एक बुराई को खतम करने के लिए जो नई चीज पैदा हुई उसमें फिर वो बुराई कोई और पैदा हो गई पहले बाता आपास समझ आई इसलिए हमारे हिंदुस्तान में एक मिडवे पैदा हुआ क्या पैदा हुआ मिडवे मिडवे मतलब बीच का रास्ता उसमें क्या हुआ पार्टनर्शिप की बुराई छोड़के अच्छाई अच्छाई इसमें मिला दी हमने इसमें से बुराई छोड़के अच्छाई अच्छाई हमने मिला दी और मिलकर तयार हुआ हमारा नया स्ट्रक्चर जिसका नाम क्या है LLP Limited Liability Partnership इसमें क्या होता है इसमें Liability Limited होती है तो इसकी बुराई खतम इसमें कोई Mutual Agency नहीं होती मतलब हर पार्टनर को सिरफ अपने ही पैसे देने बाकि किसी के पैसे नहीं देने इसकी बुराई खतम यह Low Cost Carrier है कम पैसों में खुल जाती है LLP खोलने में तो मैं बता हूँ आपको बहुत महेंगा अगर LLP आप खोलोगे तो 1200 रुप्या में खुल जाएगा तो कुछ तो पैसे कम हुए तीन हजार के आधे से भी कम हो गए और लेस कंप्लेक्सिटी मतलब जैसे यहां तो पल-पल पे फाइलिंग करनी होती है यहां साल में एक बार जाता है फारम बस कि हमने यह कर लिया है जाशाब हमने आपने पार्टनर में यह changes कर लिए, capital में यह changes कर लिए, net worth में यह changes होगा ही हसा ही, यह audit हो गया है। corporation का जो लोग services देते हैं और audit भी करते हैं तो वो इन corporation की फीज बहुत कम ले लेते हैं क्योंकि उन्हें तो पता audit मिल लई है audit में साला ना हर बसाल पैसे मिलेंगे तो शुरू में कम ले लो कोई बात नहीं जैसे लोग GST करते हैं GST registration की फीज जादतर जगा फिर है समझदा लो हर महीने पैसे मिलेंगे हमें समझ गया सर आप तो इसका मतलब जो हम chapter पढ़ रहे हैं LLP वो एक hybrid form of business है कौन सा फॉर्म hybrid इसमें इसकी और इसकी दोनों की अच्छे अच्छी बाते मिलकर सन 2008 में ये कानून हमारे सामने पैदा हुआ खुशी की बात यह कि यह comparatively कम sections का है company low मे कितने section है? 470 और LLP में कितने है? 81 तो सुन लीजे सोचिए कि compliance तो कम हो गया न कोई company खुलेगी तो 470 section उसे ध्यान रखने पड़ेंगे हमारे course में limited है unlimited है वो छोड़ो actual में company को 470 section का compliance करना पड़ेगा और यहां पर क्या करना है कुछ नहीं 81 तो आप भारत का भविश्य है आपकी जिम्मिदारी है कि कल को जब व्यापार आप करें किसी के साथ मिलकर तो खुद भी लेलपी खोलें और दूसरों को भी सला दें लेलपी खुलवाएं company लोगों को परिशान करती है और पुरानी partnership लोगों के घर तबाहू बरबात करती है एललपी बीच का एक अच्छा रास्ता है जिसको हम लोग पता नहीं क्यों नहीं समझते क्लियर हो गई जी बात पक्का heading डालेंगे introduction वही जो 31 मार्च के बाद फाइल होती है ना balance sheet वही एक बार बस इसकी फाइल होती एंड में हां बीच में कुछ नहीं करना यह अच्छी बात वह तो सरब जैसे वह नहीं आता एक्जाम में कोशन आता एडवांटेजिस और डिसडवांटेजिस बताईए तो जबरदस्ती तो इसकी भी है इसकी डिसडवांटेजिस दो बड़ी यह है कि वही जो एलिमिटेड लाइबिलिटी पार्टनर्शिप है उसमें हमें एक कमपलसरी रेजिडेंट इंडियन रखना पड़ता है मालो आप एन राई हो तो आप लेलपी नहीं खोल सकते इसमें कमपलसरी तोर पर हमारा ओडिट हो जाता है अगर हमारा टरन ओवर 40 लाग को क्रॉस कर जाए और कैपिटल 25 लाग को क्रॉस कर जाए यह एक बुराई है इ क्रॉडिट होता ही नहीं इसका तो तो ऐसे कंपरेटिव तो बुराई हैं हर चीज में ही हैं क्या कर सकते हैं वहीं मिनिस्ट्री ओफ कॉर्परेट अफेर्स की वेबसाइट पर ही एल एल पी के पास ही इसका कोई अलग रजिस्टार नहीं होता यह तो सब पता चले गई कंपनिया इसमें क्यों नहीं शिफ्ट हो जाती पहला कारण तो यह कि यह लिष्ट नहीं होती इसके शेयर बाजार में पिकते नहीं है तो जिसको मार्किट से कैप्टल उठानी होगी वो तो कंपनी खोलेगा जिसको बाजार से कैप्टल उठानी होगी वो कंपनी ही एक तो यह रीजन है दूसरा रीजन है अनवेरनेस लोगों को समझ कहां आता है आपको पता है कल को आप कंसल्टेंट बन जाएंगे तो बहुत मोटा पैसा मिलता है कंपनिया आपसे राय लेने का डाक्टर की तरह अपॉंटमेंट लेंगी 25 मिनिट की राय के इत्ते हजार अब उसे पतानी डारेक्टर को रिजाइन कैसे करवाना है तो वह आपसे कंसल्टेंसी ले लेगी वो इस पर सोचता ही नहीं कोई आदमी के ललपी करना चाहिए नई सरकार ने 2014 से आज तक लगबख 34,000 कंप्लाइंस खतम करें कल में स्पीच सुन रहा था कॉमर्स 34,000 हम कह रहे हैं जूट बोला है आदे तो खटाएं 17,000 माल लो तो 17,000 कंप्लाइंस जो हटाएं सरकार ने क्या वो पुरानी सरकार की नजरों में नहीं थे उनको नहीं ध्यान रहा होगा या उन्होंने रेलिवेंस नहीं समझा उसको हटाना जिसने ध्यान दिया तो अनवे लूसी यह चारों जो बड़ी audit firms हैं जो बड़ी consulting firms हैं जहां पर आपका सपना शायद होना चाहिए नौकरी करने का वो सब LLP है चारों LLP है इन्टेलेक्ट क्या जरूरत है जहन जटने पढ़ने की वो दूसरों के जहन जट सुल जाती है तो LLP बना के रख रखी उन्होंने आप भी कल को LLP खोली है क्या दिखकत है है को के हैं डालेंगे इंट्रोडक्शन कि फर्म होई लिमिटेड लाइवलिडी पार्टनेश्य फर्म कंपनी तो बस कंपनी एक ही है तो आई यह सर हेडिंग डालतें इंट्रोडक्शन मेरे पास इसके लिखे हुए नोट्स हैं तो लेकिन वो थोड़े पुराने हो गए तो इसलिए हमें फ्रेश लिख लेते हैं फिर आपके लिखे हुए नोट्स बजार में भेजूँगा मैं इंट्रोडक्शन लिखेंगे पॉइंट नमबर वन लिखिए LLP is a hybrid form LLP is a hybrid form of partnership and company taking together taking together LLP क्या है एक hybrid form है partnership की और company की taking together दोनों को एक साथ लेकर हम व्यापार जब करते हैं दोनों के features को जब हम mix कर देते हैं तब हमारा यह तैयार होता है taking together right clear होगे बाद second point second point LLP has advantages of LLP has advantages of both partnership as well as company LLP has advantages of both partnership and company basically following are the revolutionary features basically following are the revolutionary features revolutionary features of LLP LLP के जो revolutionary features है वो यह है पहला limited liability no mutual agency no mutual agency tisra less cost of compliance or less complexity level तो यह चार बड़े features हैं ऐसे तो खीचने को तो कुछ भी खीच लो आप question answer में देखिएगा 8-8-9-9 feature लिख रखे हैं features में वो main बाते लिख देते हैं कि जैसे इसमें दो partner चाहिए maximum unlimited है एक आदमी resident होना चाहिए capital और turnover इतनी cross होगी तब audit होगा वो तो features थोड़ी वो तो main बाते हैं कोई बात नहीं अब जैसे examiner पूछे वैसे उत्तर लिख देना चाहिए क्या कर सकते हैं मुख्य बात हमें समझा गई limited liability no mutual agency less cost of compliance or less complexity level clear हो गई बात section 1 liability का मतलब यह था कि आपके उसमे business में liability side का total जादा हो गया और asset वाली side का total कम है मतलब आपकी liability एक करोड रुपे मालो जादा हो गई और business के पास ना fund है ना fixed asset तो एक करोड रुपे जादा देने है अगर पुराने जमाने वाली partnership होती तो आपको 25-25 लाख रुपे चारों partners में divide करने होते और वो 25 लाख रुपे घर से लाकर देने पड़ते इसका मतलब liability limited का होई शुरू में जो पैसे लगाए थे वो खतम हो गए फिर और दो फिर और दो फिर और दो यहां ऐसा नहीं होगा sir यहां तो company की तरह हैं बिलकुल एक बार जितने रुपे का देने का वादा करा शुरू में उतने रुपे दे दिये अब partner की और जिम्मेदारी नहीं है अब अगर एक करोड रुपे की liability जादा है तो अगर पैसे हैं तो दे देंगे नहीं हैं तो नहीं देंगे क्रेडिटर का दुरुभाग गया कि उन्होंने हमसे बिजनिस करा यह है बात क्लियर होगी जी बात section 1 कुल मिलाकर 81 section है जितना जितना जैसे जैसे जब तक होगा हो जाएगा section 1 short title extent and commencement short title extent and commencement लगभग लगभग हर कानून का पहला section यह होता है clear बहुत आसान section है इसमें कुछ बाते नहीं है पहला लिखिए it is called LLP Act 2008 it applies to the whole of India मतलब यह जनम से ही पूरे भारत पे लगता है ऐसा नहीं है कि धारा 370 खतम होने के बाद से कश्मीर पे लगना शुरू हुआ यह और कंपनी कानून पहले से दोनों हिस्सों में लगते थे जम्मु कश्मीर में भी और बचे हुए भारत में भी क्लियर हो गई जी बात सेक्शन वन खतम नमस्ती तो गुड सारे इतने छोटे नहीं है लेकिन पहला तो छोटा ही होता है कि सेक्शन टू कि हान जी सर कि सेक्शन टू किस लिचा संपर हुए आप सही लिखा कर यह कुछ लोग डफिनेशन की स्पैलिंग में exch Commerce से ने करें लोग सब्यक्राइब करेंब यह थे की से कई सारी यह यह किताब हाप को मिली होगी लकिन देखने की जरूरत नहीं है मैं वैसे पता रहोगा आपको जाच करनी हो तो definition बहुत सारी है कुछ कुछ ऐसी definition होती है न जिस जैसे advocate means advocate वो लिख क्या फाइदा है काम की definition लिखते है पहली definition है address किसे कहते हैं पहली definition address क्या होता है address क्या होता है अगर हम इनसान की बात कर रहे हैं तो उसका residential address ठीक residential address मतलब वैसे तो देखिए आपके exam में कोई इतना भारी और technical सवाल नहीं आता कोई आप UPSC का interview देने नहीं जा रहे हैं लेकिन अब पता नहीं होता ना भाई कब क्या पूछ ले exam में तो इसलिए याद रखें कोई confusion मालो हो जैसे आप कभी exam form भरते हो या कोई नौकरी का form भरते हो तो एक permanent address होता है और एक residential address होता है तो यहाँ पर residential address चाहिए आप माली जए है in case of an individual in case of an individual in case of an individual comma residential address shall be residential address shall be the address for all purposes residential address shall be the address for all purposes जिसे कई बार आप पड़ोगे कि एक पार्टनर ने दूसरे पार्टनर को चिठी भेजी तो वो कहां भेजनी है residential address पे इस पे कोई question आज तक कभी नहीं पूछा गए हम कहरें बन जाए तो हमें पता है न permanent address से हमारा कोई लेना देना नहीं residential address अपने को चाहिए ठीक है और सर residential address का मतलब और सुन लो residential का मतलब residential address communication address कभी कभी क्या होता है कि मालो आप किसी ऐसी जगा रहते हैं जहां पर आपको लगता है कि चिठी नहीं आ सकती तो लोग क्या करते हैं post office में post box की सुविदा है पता है आपको मैंने देखो आपसे किती बार कहा है bank, post office, बिजली विभाग इनमें सब जगए एक एक बार जाके देखो तो आपको यहां के functions पता चल जाएंगे online के जमाने में तो आदमी जाता ही नहीं कहीं पे post office में एक सुविदा है कि आप post box किराय पे ले सकते हैं तो address क्या हो जाएगा आपका मानलो आपको post box जो अलोट हुआ उसका नमबर है 75 तो आपका address क्या हो गया श्री मुकेश कुमार post box नमबर 75 दिली उससे क्या होगा मानलीजे आपको लगता है कि आपकी गली में कोई चिठी नहीं आती तो जो आपका nearest डाक खाना है वहाँ पर एक डबाच letter box type किराय पे ले ले लीजे वो भही टंगा रहता है वो चिठी आके वह डाल देते हैं आप जाईए ताला खोल गया अपनी चिठी ले आईए हमने तो नहीं देखा अब मैं क्या करूँ आपने नहीं देखा तो लेकिन ये होता है ठीक है ये होता है वो तो जियो लोकेशन सा आजकल होने लगी जियो मतलब जिया आई यो नहीं जियो लोकेशन आजकल होने लगी तो वो तो चिठी पहुच जाती है बात है लगे लेकिन ये समस्य से आज भी बहुत जगा है ठीक है तो वो पोस्ट बॉक्स वाला नहीं चलेगा जहां पर आप रहते हैं वो जगा ओके दूसरा in case of an organization in case of an organization comma its registered address its registered address shall be shall be the address for all purposes full stop समझा गई बात बड़ी प्यारी है in case of an organization its registered address shall be the address for all purposes registered address का मतलब जिस पर आपने अपना company जब खुला था आपका तब कौन सा address दिया था आपने कई companyों के registered address बड़ी ओड जगा पर है और जगा पर registered address जो है पंजाब national bank का पंजाब में नहीं है पता आपको registered address of पंजाब national bank इस भीका जी गामा पेले इस नई दिल्ली अब सुनने में ऐसा लगता है कि पंजाब national bank का तो पंजाब में होना चाहिए हम मैं क्या करूँ नहीं है तो नहीं है ठीक है ने निताल bank limited का registered office ने निताल में है हाँ हाँ तो वी नीड टू सी टू एट कि हमारा registered office जहां पर है मालो आपने company में सुना होगा लेकिन मैं फिर भी बता देता हूँ company law में भी प्रोवीजन आएगा कि जब हम business खोलते हैं sir तब हमें नहीं पता होता ना कि इश्वर हमें कितनी करपा बरसेगा कितने पैसे भर देगा हमारे खाते में तो शुरू में लोग छोटा office लेते हैं ऐसी remote area में office लेते हैं जहां पर ज़्यादा खर्चा ना आए शुरू में मालो आपका फिलेट है रोहिनी में तो वो ये address हो गया आपका अब आप इश्वर ने करपा करी अब M.D. का मन नहीं करता रहूनी के फिलेट में बैठने का तो managing director कहां बैठता है नहरू पिलेश में उसने वहां का आज का टाबर बन वा लिया बड़ा सा तो वो लोग उसे corporate office कहने लगे हैड office कहने लगते हैं लेकिन registered office तो वो ही है जो गलियों में आपने बचपन में खोला था या तो shift कर लीजे अपना registered office आज तक scanner आपको दिखाऊं अभी frequency इस chapter में ज़्यादा तर जगा यही पूछा जाता है ज़्यादा तर जगा LLP का office कैसे shift करें पता नहीं क्या हो गया है लोगों को एक question बार बार repeat होता है तो हम समझ गए address मतलब इंसान के case में जहां वो रहता है और company के organization के case में उसका registered office address ठीक है बाई clear हो गई बात यह पहली हो गई दूसरी definition है advocate हम नहीं लिखेंगे advocate means advocate ठीक है appellate tribunal means national company law appellate tribunal उसमें भी कुछ लिखने की जरूरत नहीं फिर उसके बाद है business includes every trade, profession, service, occupation सब कुछ business है सर बिजनिस की definition ना GST में जरूरी है लो में बिजनिस की definition जरूरी नहीं है क्योंकि GST में इसलिए जरूरी होती है कि जो चीज business की definition में नहीं आती उस पर GST नहीं लग सकता हमने रदी बेची अपने घर की तो business की definition में वो नहीं fall करती लंबी सी definition है तो वो उस पर GST नहीं लग सकता यहां business में business includes trade, profession, service बगएर बगएर चार्ट अकाउंटेंट की definition सुनेंगे अब चार्ट अकाउंटेंट मीन्स चार्ट अकाउंटेंट हाँ अगली definition सुनिए company secretary means company secretary और यकीन मानी है यह लिखा है यहां पर कॉस्ट अकाउंटेंट मीन्स कॉस्ट अकाउंटेंट अच्छा अगली definition है court court means the court having jurisdiction इसमें भी लिखने क्या जरूवरत है मतलब आपके इलाके का जो court है LLP का office जहां पर है उसके नजदीकी अदालत जो आपके area के हिसाब से बैठती है वो court माना जाएगा अगली definition है designated partner अब इसकी definition हम लिखना चाहते हैं लेकिन हम section 7 में लिखेंगे क्यों मैं आपको definition पढ़के सुनाता हूं designated partner means any partner as specified in section 7 तो section 7 का नाम क्या है बताओ designated partner महां खूब फैल फैल के देखेंगे कौन होता है designated partner अगला देखो financial year means financial year means यह लिखेंगे हम definition financial year means एक अपरेल से 31 मार्च लेकिन पहला financial year जो है उसमें थोड़ा लोचा होता है company में भी है यहां पर भी है क्या है पहला financial year पहला financial year एक मिनट समझ लेते हैं बागी तो पता है एक अपरेल को जो शुरू हो और 11 मार्च को जो खतम हो पहला financial year में problem यह है first financial year में समस्या यह है कि जरूरी नहीं कि आपकी LLP महूरत देखकर खुले हमारी company पता आपको कब खुली incorporation date हमारी क्या है हमारी incorporation date हमारा जो certificate आया वो एक अपरेल को आया हम इतने खुश उस दिन हमने का हम तो class हो पढ़ाते हैं एक अपरेल को थोड़ी company खुलती है हमारी तो देखो एक अपरेल को खुली अब उस certificate डाउनलोड करने के लिए न date of birth डालनी पड़ती है तो मैंने एक अपरेल डाली वो डाउनलोड ही ना हो तो मैंने एक दिन पहले की डाल के देखी 30 मार वो डाउनलोड हो गया वो बदमासों ने हमें तो एक अपरेल को इंट तो बहुत अच्छी बात है एक अपरेल से लेके 31 मार्च तक पूरा financial year पहला वाला आपको मिल गया आपकी LLP अगर बीच में कभी खुली तो उसमें एक rule है सुनिए क्या अगर 30 सितंबर कंपनियों के case में दिसंबर होता है 30 सेप्टेंबर से पहले पहले अगर आपकी LLP पहले हो गया कब हो गया 30 सेप्टेंबर से पहले आपकी LLP का जनम 1 सेप्टेंबर को हुआ पहली सितंबर को आपको जनम प्रमाण पत्र मिला जनम प्रमाण पत्र मतलब birth certificate मतलब registration certificate मिला पहली सेप्टेंबर को तो सेप्टेंबर के बाद मार्च आने वाली है तो जो भी मार् जाएगा कैसे पहली सितंबर 2022 से 30 मार्च 2023 थीक है। समझा गई बद अब मालव आपकी एक अक्टूबर को 30 सितंबर पार हो गई अब पहली अक्टूबर 2022 से पहली बार मार्च कब आएगा 31 मार्च 2030 आपकी चॉइस है याँ पर चाहो तो 1 अक्टूबर से 31 मार्च 23 को पहला financial year मानो चाहो तो एक अक्टूबर 2022 से 31 मार्च 24 को financial year मानो वो कहना चाहती है सरकार के पहला financial year अगर आप नहीं चाहते कि दो-चार महीने का हो तो आप जो आने वाली मार्च है उसे ignore कर दो उसके बाद वाली जो मार्च है सीधे उसको बना लेना balance sheet आदमी settle down हुआ नहीं शांती से बैठा नहीं दो घुट चाहे पी नहीं तुम कर रहा यार balance sheet नहीं बनी यहीं तो होगा भई अक्टूबर में जो LLP खुलेगी एक महीना तो उसे आफिस सजाने में लगेगा workers की hiring में लगेगा debtor, creditor के साथ contract करने में लगेगा GST का registration करने में आज के लिए कि महीना लगता है इतना लंबा समय होने लगा तो उन सब पे time लगा पता चला फरवरी मार्चाने लगी समझगे सर सरकार क्या कहना चाहती है सर आप लोग जो लोग LLP पढ़ रहे हैं आपके कोर्स में company लो है मैं कहरो नहीं भी है तो भी एक comparison सुनिए आप कमपनियों के case में यदि आपकी company 31 दिसंबर के बाद खुलती है तो मतलब एक जनवरी को खुली माल लो तो जो मार्च आ रही है उस पर closing नहीं होती है compulsory वो मार्च छोड़ना पड़ता है लेकिन यहाँ पर compulsory नहीं है यहाँ पर choice है समझगे सर आप यह बात पक्का clear इसको लिख लेते हैं अगली definition financial year दूसरी definition हम जो लिख रहे हैं that shall be financial year दूसरी definition financial year किसे कहते हैं लिखी आप in case of in case of first financial year comma it shall start on it shall start on date of incorporation it shall start on date of incorporation यह incorporation वाले दिन खुलेगी चलेगी financial year शुरू होगा and will close as follows will close as follows तो पहला financial year जो पहला financial year है वो शुरू कब होगा incorporation के दिन लेकिन वो बंद कब होगा नीचे दिये गए नियमों के हिसाब से लिखें आप if date of incorporation if date of incorporation is between between 1st April to 30th September if date of incorporation is between 1st April to 30th September comma first financial year shall close on upcoming 31st March upcoming 31st March तो example देख लेते हैं date of incorporation अगर दी हुई हो और आपसे पहला financial year पूछा हो तो क्या होगा ठीक है इसका हमारा जो टेस्ट होगा उसमें ये चोटी-चोटी बातें आपको ध्यान रखनी है अच्छे से आप पढ़ें date of incorporation for example यदी पहली अपरेल 2022 हो तो तो simple है 1 अपरेल 2022 से 31 March 23 आपका financial year माना जाएगा इसमें तो कोई कलेस है ही नहीं अगर आपकी incorporation 1 अगस्त 2022 हो तो फिर आपका पहला financial year 1 अगस्त 2022 से 31 March 2023 मान लिया जाएगा ये भी बार ठीक है अगस्त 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 आपका financial year 30 स्तंबर 2022 है तो फिर 30 स्तंबर 2022 से 31 March 2023 मान लिया जाएगा ये भी बात कलीर है तो एवाला जो concept है वो हमें समझा गया और एवाला concept हमारा heavy simple अब भी देखते हैं भी लिखिये, if date of incorporation if date of incorporation is between 1st October to 31st March if date of incorporation is between 1st October to 31st March comma first financial year will first financial year will start on will start on date of incorporation will start on date of incorporation and will end as follows will end as follows final financial year शुरू तो उसी दिन होगा जिस दिन company या LLP खुली लेकिन closure जो है वो किस प्रकार होगा will end as follows इस अब गयान टूरू तो फेह 19-2 का निकालने पड़ेंगे अज सब्राण प्राणी यू टां। यहाँ पर हमारी choice है कि हम यह तो यही वाला march ले ले या छोड़के अगला ले ठीक पक्का लिखिए option one closure of first financial year may be done on upcoming 31st March option two closure of first financial year may be done may be done on next to next 31st March next to next 31st March right sir clear अब example देखिए for example हमें columns दिये हैं date of incorporation और उसके बाद first financial year starts और first financial year ends यह दो अलग अलग कॉलम स्टार्ट और एंड के इसले बन भाई मैंने के आपको यह फील आएगा के स्टार्ट का जो हो है date वो हमेशा सेम रह रही है सिरफ closure की जो डेट है वो बदल रही है तो company यह जो आपकी LLP है उसका incorporation मालो हुआ पहली सेप्टेंबर 2022 ठीक पहली सितंबर तीस सितंबर के बाद का रूल है लेकिन एक मिन पहले वाला लिख लेते हैं तो बताओ कब खतम होगा 1 सितंबर 2022 से 31 मार्ज 2022 कंपल सरी है न यह तो 23 यह तो कंपल सरी है उसके बाद 30 सितंबर 2022 को अगर LLP खुली तो 30 सितंबर 2022 से 31 मार्ज 2023 यह भी कंपल सरी है इसमें कोई option नहीं है अब 1 अक्टूबर 2022 को आपकी LLP खुली तो 1 अक्टूबर 2022 अब यहाँ पर choice है 31 मार्ज 2023 और 31 मार्ज 2024 कौन चूज करेगा LLP के designated partners designated partner डिरेक्टरों की तरह होते हैं company के बस उसे DP बोलते हैं D की बजाए यहां होगया अगला देखते हैं example अब आपकी LLP खुली माल लो 31 दिसंबर 2022 तो इधर आपकी LLP 31 दिसंबर 2022 को शुरू होई खतम होगी 31 मार्ज 2023 और 31 मार्ज 2024 ठीके जी अब देख लेते हैं जरा थोड़ा सा आगे बढ़कर 31 मार्ज 2022 को आपकी LLP का incorporation हुआ तो 31 मार्ज 2022 थोड़ी 23 31 मार्ज 2023 को आपका LLP का जनम हुआ तो आपका financial year 31 मार्ज 2023 से 31 मार्ज 2023 एक ही दिन का financial year या फिर 31 मार्ज 2024 आपका मन है एक दिन की balance sheet बनाना चाहो तो बना लो आपका मन है मतलब 0000 designated partner इंसान होता इसमें डिरेक्टर की जगा clear होगी जी बात यह दुबारा याद कर लीजए कि कंपनियों के case में threshold जो cut off date है वो 30 सितंबर नहीं है 31 दिसंबर होती है कंपनियों के first financial year के case में और कंपनियों के first financial year के case में जो cut off date है उसके बाद choice नहीं है कंपल सरी आपको upcoming March skip करना पड़ता है यह बात समझा गई सर बिको clear financial year की definition पूरी हो गई clear हो गई बात चलिए अगला है अगली definition है LLP किसे कहते है LLP means partnership registered under this act ठीक है क्या करना है foreign LLP का मतलब आप ऐसी समझ लीजे लिखने की ज़रूरत नहीं है foreign LLP किसे कहते है बताईए वो LLP which is registered in India या outside इंडिया but it should have a place of business in India हम ये बात कई बार कर चुके एक बार दुबारा सुन लीजे हमें हमारे भारत में मैं लिखवा देता हूं इसकी definition फिर ऐसे मिस हो जाएगा पहले समझ लो हम हमारे भारत में देशी और विदेशी का अंतर बड़ा गलत करते हैं एक company हमारे देश में Hyundai या Hyundai जो भी आप बोलते हों से लोग कहते हैं वो विदेशी company है उसके पिताजी प्राइशी नहीं है Hyundai Motors India Private Limited यह नाम है company का विच रजिस्टर इन इंडिया सो सम कंपनी सम बड़ी फ्रॉम विदेश केम टू भारत एंड गेट कंपनी रजिस्टर डाट कंपनी विल इंडियन राइट आप कल को अमरीका में सेट्ल हो जाओ और वहां आपके जो फूल खिलें पूलिर कंपनी के संताने हैं लेकिन वह रहेंगी तो अमरीकी न राव कि ऊसी प्रकार नेसले इंडिया है कि लोग कहते हैं दो नेसले इंडिया तो इंडिया की कंपनी है सुट्जलेंड में उसकी एक होल्डिंग कंपनी बैठी है तो सर बात तो यह की है कैसे बात यह क्या है नेसले इंडिया की बोर्ड मीटिंग इंदुस्तान के कंपनी लोग से होंगी नेसले सुट्जलेंड की बोर्ड मीटिंग वह वहां खुली है ना उनकी हमसे उनका क्या मतलब हां उनका पेरेंट और्गनाइडेशन भारत में है तो सुनो अभी बात पुरी नहीं हुई अब मालो कोई कंपनी लंदन में खुली और उसका बिजनेस लंदन में है तो बीदेश ही नहीं है वो हमारे लिए क्या है अन्रिल प्रिटिश कंपनी इस ऑपरेटिंग ओनली इन ब्रिटेंग विदेशी तो हम कह सकते हैं देख यह ना विदेशी है वो विदेशी अपने देश में खड़ा है तो विदेशी कैसे हो गया सोचने की बात है न लंदन की LLP लंदन में कारूबार करेगी तो हमसे क्या हमारे लिए वो क्या है अन्रिलेटेड फॉर एस फॉर एन LLP मीनस एन LLP विच इस रजिस्टर आउटसाइड इंडिया बट हैस अ प्लेस ओप बिजनेस इन इंडिया इसमें यह नहीं लिखा वैदर इट कंड़क्स बिजनेस एक्टिविटी और नॉट कभी कभी क्या होता है कि जैसे समुद्री जहाज अमरीका से चला कहां से चला मैडम सुन नहीं रहे आप पीछे अमरीका से चला और उसे आस्ट्रेलिया जाना भारत का मैप जो है न विश्व का मैप अपने घर पे चिपका लो दिल्ली का भारत का और दुनिया का या छोटे ए-4 वाले प्रिंट आउट निकाल के अपनी कौपी पे चिपका लो थोड़ा आपको याद रहेगा कम से कम आगे जाकर तेल भराने के लिए अब उस अमरीकी कमपनी का जहाज जो अमरीका से चला भारत में रुका उसको असिस्टेंस चाहिए थोड़ी सी जहाज रुकवाने के लिए थोड़े रूल रेगुलेशन फुल फिल करने हैं इंडियान आदमी हो सकता है सपोर्ट करे हो सकता ना करे तो बहुत सारे विदेशी कमपनियों ने अपने दफ्तर पोर्ट पे खोल रखे हैं उनका क्या काम है बच जहाज को क्लियर करवाना कोई बिजनिस थोड़ी चला उनका वो जहाज आता है पेपर वर करके उसमें ऑईलिंग करवा के उसे भाफिश बेड़ देटे वह इतना काम ह कुछ लोगों का बस क्या काम है ओर्डर से रिसीव करना मालो हमारा अमरी की कमपनी से बिजनिस चलता है तो कोई आत्मी चाहिए हमें जिसको बिठा के कौफी पर बात कर सकें वो दिल्ली में उसका ऑफिस है कुछ नहीं कोई क्या काम थोड़ी है उसका कैनलाइजिंग करना मतलब एक प्रकार से दोनों के बीच में लाइजनिंग करना हाव क्या प्रोब्लम गलत माल आ गया अरे नहीं नहीं मैं बैठा हूँ ना बस ऐसे वाले लोग तो उनका प्लेस बिजनिस है फिर भारत में समझे सरा प्लेस बिजनिस माल खरीदना बेचना नहीं होता यहां पर समझाई बात तो for an LLP does not mean an LLP which is registered outside India and also has a place of business outside India if it has nothing to do with India it's not for an LLP it will be for an LLP only when it has something in India कुछ तो यहां होना चाहिए ना जिसको उंगली करके कैसा के यह है वीजेशी है राइट आईए तो अगली definition है शायद तीसरी है ना तीसरी definition for an LLP for an LLP लिखिये it means grammar के हिसाफ से यहां ए लगना चाहिए लेकिन आप N लगाएंगे ठीक है it means an LLP it means an LLP registered outside India but but has a place of business but has a place of business in India business in India ठीक है इतना सब बात थी लिख के लिख लो छोड़ के क्या हो अगली definition है वही limited liability partnership agreement किसे कहते हैं इसको हमें इसले लिखना चाहिए क्योंकि पुरानी partnership में आपको पता होगा agreement oral भी हो सकता था traditional partnership 1932 वाली में agreement मतलब agreement whether oral or written यहाँ पर agreement means written यह फरक है दोनों में ठीक है लिखें आप अगली definition LLP agreement LLP agreement it means a written document written document which describes which describes rights and duties of partners of LLP rights and duties of partners of LLP it means a written document which describes rights and duties of partners of LLP ठीक है भाई clear हो गई बात अगला definition है देखो भाई यह बदब लिखेंगे नहीं हम name किसे कहते हैं name इसमें लिखाए अगर individual है तो his first name, middle name and surname ठीक है इस अब बॉड़ी corporate इस रजिस्टर नेम मतलब organization है तो जिस नाम से वो रजिस्टर हुई अब जिस नाम से रजिस्टर हुई न वो ठोड़ा वैसे समझ लीजे जनरल नौलिज में कि रजिस्टर नेम और brand नेम अलग-अलग होते हैं कई जगा एक हिंदुस्तान में company है page industries limited company का नाम क्या है सर पी आई एल page industries limited वो क्या बेचती है जोकी के अंडर्वियर आप घर जाके कोई कपड़े का डबबा होगा आपके पास जोकी फोकी का तो देख लीजे या किसी दुकान पर घुज जाईएगा वो एक मिन कहना भईया दिखाव ज़रा है बनियान डबबा द जीसी एम एम एफ तो बैलेंस शीट पे कहीं अमूल नहीं है आप चेक कर लीजे कहां कहीं कागजों पर होना चाहिए ना आप बैलेंस शीट लाइए ना अमूल की फुल वर्म जो मार्किट में फेमस हो गई वो हो गई आनंद मिल्क यूनियन लिमिटेड वो उस जमाने में आनंद शहर में एक वो बनी थी कोपरेटर सोसाइटी वो डिजॉल हो चुकी बर्सों हो गए और्गनाइडेशन का नाम है जीसी मैं तो कह रहा हूँ आप किसी की सुनी सुनाई बातों पर क्यों विश्वास करते हैं आप वेबसाइट देखिए अमूल.coop बैलेंस शीट ड नूवो मतलब कुछ कुछ नया कुछ टाइल कुछ कुछ फैशन नूवो फ्रांस का या जापान का शब्द नूवो नवाचार मतलब क्या बनाती है वो कपड़े रेडिमेट गार्मेंट क्या उनकौन से कपड़ों की दुकान है उनकी पीटर इंग्लेंड एरो लुई फिल propose बैलेंट चीट पर पे जो है ये लुई फिलिप की बैलेंट सीट अलोग नहीं बनती है वैंं हुसन की बैलेंट चीट अलग नहीं बंती है यJe सब ना फ्रांस से कौपी करें लुई फिलिप फ्रांस में था या दिते बर्ला ने खरीद लिया उसको तो अब वो इंडियन टेक-आवर के बाद, इंडियन हो गई अब यह सब, सब इंडियन हो गई है सब, तो हमें बात समझा आई सर, तो registered मतलब अमूल नहीं, registered मतलब जौकी नहीं, registered मतलब वह जो कागजों पर नाम है, वो, ठीक है न, कुछ जगह सेम है, Relliance Industries Limited, यह तो कुछ जगह 2 चीव जए में कुछ जगह 2 400 चीजें तो अपने को काज़ वाला नाम देखना है जबान पे लोगों के नाम है ओर्परश करते लोगं डुद्रस कर रहे हैं हमने वो ब्रैंड नेम इतनी चड़ चुकी जमान पर अगला definition है partner किसे कहते हैं अब यह तो partner means any person who becomes a partner ठीक है यह obvious बात है Regional Director means Regional Director, Registrar means Registrar, Schedule means Schedule, हां यह अगली definition is very important, this is the last definition, Small LLP किसे कहते हैं minimum 2 maximum unlimited, तो Small LLP किसे कहते हैं उसकी अगली definition जो है लिख लेते हैं, पांचवे definition Small LLP Small LLP यह क्या होती है, सबसे पहले तो आप यह समझेए, जैसे ज़्यादातर जो जादातर जो मतलब बुरा ना माने कोई, जादातर जो भारत के बच्चे हैं, जादातर, वो एक leave application लिखने से तो डरती हैं, छोटी सी, सबीने निवेदन इस प्रकार है कि मेरी कल से तवियत खराब है टाइब, हलकी सी छोटी सी चिथी लिखने में हमें आफ़त है, तो LLP क के comparatively, कम compliance होते हैं, तब भी तो लोगों को मुश्किली लगता होगा, पांच पेज का भारम है, जो साल के अंत में भरना पड़ता है, पांच पेज के form में 80 से जादा डबे हैं सर जो भरने पड़ते हैं, आदमी करा यार यह आसान तो है, कमपनी की तो उल्ला में, लेकिन हम करोना के बाद, LLP comparatively वैसे ही छोटी होती है, LLP comparatively वैसे ही कम कोश्ट की होती थी, LLP वैसे ही कम complexity वाली होती थी, लोग कह रहे हैं, उसमें भी problem है, तो सरकार करिए जाद तू भी का याद रखेगा, ऐसा करते हैं, अगर तेरी capital 25 लाग से कम है, और अगर तेरा turnover 40 लाग से कम हैं, तो फिर ऐसा कर, तेरे ऊपर बहुत सारी क्या लगा देते हैं, exemption, relaxations, वो आप आगे पढ़ेंगे कौन-कौन सी लगती हैं, लेकिन LLP को भी सरकार ने दो हिस्सों बाइट दिया, एक small और दूसरी कुछ नहीं बस, small और LLP, एक small LLP और एक LLP, medium और large कुछ नहीं, एक small, एक other than small, तो small LLP की definition समझ लेते हैं, इससे हमें पता चल जाएगा कि small के मतलब क्या है, आगे कभी provision आएगा, कि ये rule small पर नहीं लगता, तो मैं पता होगा small मतलब क्या, अचा एक बात और सुन लो, capital कितना 25 लाग तक होनी चाहिए, और 29 लाग तक, लेकिन ये 25 लाग रुपे 25 लाग नहीं, 50 लाग मानो इसे, 50 लाग माल लेंगे, maximum maximum 5 करोड तक जा सकता है, 25 लाग की limit, जैसे महंगाई बढ़ गई, तो अभी, हाँ, नहीं नहीं, वो फिर संसाथ में कानून बतला जाएगा, तब ही होगा, तो पारलेमेंट ने जब law बनाया 2008 में, तो सरकार को एक कु 25 लाग वाली को small बालेंगे, महंगाई बढ़ जाए, तो तुम इसे बढ़ा देना, बढ़ाते, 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 पांच करोड तक जाना बस, और यह जो 40 लाग है, इसको बढ़ाते, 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 ऊपर जा सकते हैं, maximum 50 करोड तक, नहीं, सरकार, LLP को as such फाइदा directly, LLP के प्रती कोई soft corner नहीं है, सरकार का, सरकार चाहती है कि देश के सारे व्यापार नंबर एक में आ जाए, अब नंबर एक में आने के लिए, या तो पुरानी वाली partnership registration कराना पड़ेगा, या company, तो सरकार कह रही है, वो मत कराओ, कम से कम य तो है, वो जाद आए, अभी फरवरी आने वाली है, तो बजट जिस दिन आएगा, कब एक को आता है, जिस दिन बजट आता है, उससे एक दिन पहले, एक किताब launch होती है सरकार की, उसका नाम है economic survey, मतलब देश की economy कैसी चल लगी है, उसमें आप देखिएगा, पचास प्रत प्रेंग खाता, current account छोड़ो, सब चल ला है, वो तो शुकर है UPI का कि थोड़े बहुत पैसे अब ऐसे आने लगे, सरकार नहीं चाती कि ये बड़े, क्यों क्योंकि ज्यादा मोटा माल तो हैं जबा हुआ है, बड़े वाले मचलियां तो चलो कुछ है कोई बात नहीं, जो बैलेंशीट तो बतानी पड़े जाएगी ना, तो जब बैलेंशीट बतानी पड़े जाएगी तो फज्जा होगे, देश में आठ करोड लोग आई टी आर भरते हैं बस, एक सो चालिस करोड के देश में, सिरफ परसंटेज 10 परसंट भी नहीं बन रही, 14 करोड भी लोग नहीं भर रहे आई टी आर, ठीक, तो सरकार तो बसी चाहती है, सारे वैपार नमबर एक में हो जाएं, ऐसे ना सही तो वैसे हो जाओ, हलके हो जाओ वह किसी तरह, आईए, An LLP, whose size of business, whose size of business, does not exceed, does not exceed, both the following limits, मतलब नीचे दी गई दोनों ही limit exceed नहीं होनी चाहिए, बोतल में कहीं से भी ढकन खुलेगा, तो पानी तो निकली जाएगा ना, अगर एक भी खिड़की खुल गई दोनों में से तो हवा बाहर की अंदर आ जाएगी और हम बड़े हो जाएंगे दोनों limits maintain करनी है जो यह लिखी होई है ठीक है बई? तो पहला Capital Contribution Capital Contribution should not be more than Capital Contribution should not be more than Rupees 25 lakhs Capital Contribution should not be more than Rupees 25 lakhs 25 lakhs 25 lakhs पार नहीं जानी चाहिए आपकी Capital दूसरा Turnover Should not go Turnover should not go beyond Should not go beyond रुपीज 40 lakhs Basically बस आपको यह याद रखना है अब अगले paragraph में बिना number डाले लिखिएगा बीच में end है दोनों को क्रॉस नहीं होनी चाहिए तब आप स्मॉल रहोगे और तो होगा बड़े लोगों की डेफिनिशन में एक भी क्रॉस हो गई तो आप बड़े बन जाओगे इस मॉल के लिए दोनों पैक रहने चाहिए दोनों टाइटनेस रहना चाहिए अब लिखो दिस 25 lakh रुपीज कैन बी एक्स्टेंड़ बाइ सेंट्रल गवर्मेंट बाइ सेंट्रल गवर्मेंट अब तो रुपीज 5 क्रॉर जैसे जब भी महंगाई बढ़ती है ना तो इसलिए यह अमाउंट बढ़ाना पड़ता है 26 लाग वाला बोलेगा यार हम इस मॉल नहीं है हमारे उपर कोरोना नहीं आएगा या हम हमारे उपर महंगाई मार नहीं मारेगी तो सरकार बोलेगी चले यार 50 लाग टक वाले स्मॉल माल लेते हैं जब भी उने बदलना होगा हां उनकी मर्जी से होता है एंपड़ेंस अरे यह तब भी नहीं बढ़ा रहे आ यह का कंपणी में तो स्मॉल की लिमीट बढ़ गई ड़ेजर्न चार करोड के पिटल और 40 क्रोड का टर्नॉवर चार करोड तक की capital वाली company small है 40 करोड तक की turnover वाली company small है सोचिए कितना बड़ा bracket है ये उधर तो limit बढ़ा दी इधर आज तक नहीं बड़ी होई लिखें आप अगला line दिस रुपीज 40 लैक can be extended can be extended by central government up to rupees 50 करोड up to rupees 50 करोड ठीक है सब ये बात समझ आई अब थोड़ा सा ये समझना है कि जो capital का amount है वो तो देखना है at any date लिखेंगे ये बात लेकिन समझते हैं capital का amount देखना है at any date at any date मतलब कभी भी बढ़ सकती है कोई partner आ गया हमने उससे का भाई तो भी 5 लाग लाग पहले से 25 लाग capital थी 30 लाग हो गई तो हम large हो गई बड़े हो गई हम small के category से बाहर आ गई लेकिन जो turnover है लेकिन जो turnover है at any date नहीं देखना है वो financial year के closure वाला ही देखना है मालो हमारी sale हो गई अगस्त में और अगस्त में sale होते ही turnover पार हो गया तो September में sales return भी तो हो सकती है ठीक है हमें 31 March का बाला turnover देखना है पूरे साल के बीच में कोई भी जिग-जैग होता रहा है उसको नहीं देखना है capital जैसे ही बढ़ जाएगी हम वैसे ही small की category से बाहर आ जाएगे लेकिन turnover बीच के साल का नहीं देखना किसी भी समय क्योंकि वो accounting software आजकर electronic हो गए हर second balance sheet तयार दिखती है आज का status अगर देखना हो माल लो आज ही business बंद करना हो तो balance sheet क्या है वो दिखती है बनी बनाई उसमें माल लो आपको दिख गया कि आपका turnover 40 लाग क्रोस हो गया आपने का रहे फस गए अरे कैसे फस गए 2 लाग की return दिखा दो एकत्तस मार्च को ऐसे artificially करना गलत है वैसे तो हम समझ गए 31 मार्च वाला देखना है आईए यह बात लिख लेते हैं verification of limits shall be done as follows verification of limits shall be done as follows shall be done as follows a. capital contribution shall be considered at any date at any date as and when capital contribution shall be considered at any date at any date as and when it goes up जैसी बढ़ जाएगी तुरंत माल लेंगे कि हम small नहीं रहें turnover दूसरा लेखिये point turnover shall be considered at the closure of at the closure of at the closure of previous financial year at the closure of previous financial year right समझागे जी बात definitions खतम section 2 पूरा हो गया अब section 3 देखते हैं section 2 फिनिश section 3 LLP to be body corporate section 2 पूरा हुआ definitions खतम हो गई अब आईए LLP to be body corporate LLP to be body corporate LLP to be body corporate पढ़ लिया जी आपने देखे क्या है body corporate शब्द का मतलब एक ऐसा है जो बालकों को समझने में थोड़ा सा ऐसा लगता है कि बस आदमी पी के चला जाता रट के body corporate means any organization which has separate legal identity perpetual succession and common seal जिसके अंदर भी ये तीन फीचर होते हैं उसे body corporate कहते रिट लिया paper में लिख दिया number आगए बात कतब इतना ही है लेकिन थोड़ा सा reality में आप समझें तो माल लीजे लाला जी की दुकान है करोल बाग में लाला हर सहाई मल दास जोहलर्स ठीक है समझागी लाला जी की दुकान है प्रोप्राइटर्शिप में हमाल लो किसमें प्रोप्राइटर्शिप तो कल रात क्या हुआ लाला हर सहाई मल चल बसे तो अब प्रोप्राइटर्शिप का सेम pen number carry forward हो सकता है कि नहीं कैसे pen number carry forward अगर आपकी दुकान पार्टनर्शिप में है तो फरम का पैन अलग होता है पार्टनरों के इंडिविज्वल पैन अलग होते हैं लेकिन जो प्रोप्रेटर्शिप में दुकाने खुली है ना उनके पैन अलग थोड़ी होते हैं एक ही पैन होता है सर ठीक है एक ही पैन होता है पूर्दो नहीं होते यकीन और गरंटी बाव ओई पैन बस मालो आप कि तो किसी के बिजनेस की चार दुकाने हैं तो चार दुकाने मालो फिल्कुल अलगे हर सहाइमल जूस, हर सहाइमल कख़डा, हर सहाइमल जॉयलर, हर सहाइमल टेक्सटाइल तो चार अलग-अलग पैन कार नहीं होंगे उसके क्योंकि चारो प्रोप्राइटर्शिप की है चारो यह की पैन पे चल लए है समझ गए आप वो मर गए कल रात अब जब वो कल रात मर गए तो बिजनिस सेम कैरी फॉवर्ड हो भी नहीं सकता सर फरम तुबंद करनी पड़ेगी इट शेल बी टेकेन ओवर बाई दपरसन हेविंग सम अनदर पैन हर सहायमल ज्वेलर्स का प्रोप्राइटर कैसे सेम हो सकता है आप मुझे बता उनके जाने के बाद बदलेगा ना सर तो जब पैन नमबर बदलेगा तो री रजिस्टेशन होगा सक्सेशन के रूल भरे जाएंगे इंकम टेक्स और जी एस्टी में कागज अमा होंगे बहुत कुछ करना पड़ेगा सर मतलब बुरा नमाने आप मेरे शब्दों का मरने से ज़्यादा कारवाई तो मरने के बाद की है ठीक लेकिन इसमें पार्टनर्शिप में प्रोपराइटर्शिप के अलावा जितने भी हैं कमपनी पार्टनर्शिप एल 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 पी सब में पार्टनर के मरने के बाद शेर उल्डर के मरने के बाद ओनर के मरने के बाद कुछ होता ही नहीं तों कि पुराना पेन तो मौझूद है अगैर आप मालीजे कमपनी होते आप मालीजे यहल्ल पी है तो आपका पेनममर अलग है कम्पणी का बिजनेश का हर सायमल जुहलर्स प्राइवेट लिमिटिड़ का पैनमर अलग है उसमें हर सायमल मर गए मरतर हो हमें क्या दूसरा सहाय मलाएगा कोई दूसरा वक्ति उसको समालेगा विसलेरी के ओनर और उनकी अगली पीड़ी पता आपको विसलेरी नहीं चलाना चाहती भिक गई या तो या भिक रही हो कि टाटा ने खरीद ली क्यूं खरीद ली मैं टाटा ने सौरी सवाल गलत है टाटा ने कि बेटी चलाना नहीं चाह रही कंपनी को वो चला नहीं रहे अब बताओ मुझे आप जै प्रकाश गौड जेपी गौड जेपी गुरुप सुना आपने मशूर जेपी ग्रेटन ओड़ा में जेपी विश्टाउन है जेपी की स्टील की फैक्ट्री आए जेपी का पता नि क्या-क्या है जेपी सीमेंट बगल में शहर है दिल्ली के पास में एक अनूप शहर गंगा का घाट वहां के हैं वो ठीक नौड़ा से ग्रेटर नौड़ा से सो किलो मीटर का दूरी भी नहीं रह जाती अनूप शहर वहीं रहती है वो शनिवारितवार इतने बुड़े हो ग जबर आ गई तो जेपी गृप तो बंद जाएगा है ना कैसे हो जाएगा भई वो नहीं तो कोई और चलाएंगे उनकी पीड़ी उनके बच्चे या कोई जो भी सक्सेसर होगा क्या कहने का मतलब है कि किसी के आने और किसी के जाने से राज्य और साम्राज्य समाप्त जब ना हो उसे कहते हैं क्या बॉडी कोर्परेट लोग कहते हैं सब प्राइम मिनिस्टर को गोली मार दी गई संचोरासी में अरे प्राइम मिनिस्टर को गोली लगी नहीं सकती गोली लगी मिस्स गांधी को प्राइम मिनिस्टर पद का नाम है वो कैसे मर गया अगले पल जिसको सत्ता मिली वो प्राइम मिनिस्टर हो गया वो मशूर सवाल है सर कंपणी लो में एक कंपणी में साथ शेरोल्डर थे एक मर गया तो कितने बचे बच्चा लिखेगा छे उत्तर क्या है साथ क्योंकि जैसी साथवे के प्राण पखेरू उड़े उसका सक्सेसर शेरोल्डर बन गया तो साथ के मरने के बाद जो बचे वो कितने बचे साथ इसे कहते हैं बॉड़ी कॉर्परेट क्या हम समझ पाई यह बात लेकिन ऐसा प्रोरानी पार्टनेशिप में नहीं होता वहां डीड बदलनी पड़ती है एल एल पी अग्रीमेंट में कोई प्रोब्लम नहीं है तो इसे कहते हैं बॉड़ी कॉर्परेट जिसमें पहला किसी के आने और जाने का आफर नहीं पड़ता दूस्रा जिसके नाम से property की registry हो सकती है जिसके नाम से property की registry हो सकती है it can hold asset पुरानी partnership का office है कोई खरीदा गया तो फरम के नाम का नहीं होता पार्टनरों के इन individual नाम की होती है registry समझे सर आप लेकिन LLP में LLP के नाम की registry हो सकती है उसे कहते है body corporate ये जो संपत्ती है सारी सरकारी कंपनियों के पास ये इनकी थोड़ी है राष्ट्रपती के नाम पे registry होती है सब की मालो कल को भारत petroleum बोले ये तो मैंने बखान खरीद रखे है ये तो मैंने building खरीद रखी है 10 second लगेंगे राष्ट्रपती को ये सब खतम करने में कानूनन जितने भी सरकारी आदेश है उन पे राष्ट्रपती की आखरी मौर लगती है भारत के संपत्ती का माले कौन राष्ट्रपती समझे आप वो तो compensation होता है जो सरकार आपको कहती है चल तेरा मकान तोड़के पुल बना रही हूँ कोई बात नहीं मन उसका करे तो ना दे compensation वो जमीन किसकी है सरकार की हो सरकार राष्ट्रपती के नाम से चलती है वो तो राजा विजी रहता है अपने कामों में इसलिए एक प्राइम मिनिस्टर रखा जाता है समझे आप मैं को गलत थोड़ी कह रहा हूँ सर प्रधान मंत्री, मुख्य मंत्री, कमिशनर, डिस्टेक मजिस्टेट, डारेक्टर, चेयर्मेन, सीईओ, सीएफ़, ये सब पद है और इनको गोली नहीं लग सकती ये कौन है बॉड़ी कॉर्परेट समझ गया आप तो LLP भी क्या है बॉड़ी कॉर्परेट तो इसमें तीन फीचर क्या हो गए पहला सेपरेट लीगल आइडेंटिटी मतलब इट केन होल्ड एसेट्स पहली बाद ठीक है सेपरेट आइडेंटिटी दूसरा परपेचुल सक्सेशन मतलब मेंबर्स में कम मेंबर्स में गो इट लास्ट फॉरेवरी हमेशा चलती है कभी नहीं मरती और मेंबर्स में कम मेंबर्स में गो इट लास्ट फॉरेवरी हमेशा चलती है LLP लोग आते रहें लोग जाते रहें और तीसरा कौन सा रह गया कॉमन सील तो चलो अभी पढ़ लेंगे खतम हो गई कॉमन सील कॉमन सील होती थी एक महर 2015 में सुप्रीम कोर्ट ने महर का सिस्टम बंद कर दिया कि महर अब कानूनन कंपलसरी नहीं है वो तो बैंक वाले मानते नहीं इसलिए महर लगवाते हैं बाकी अब महर की कोई जरूरत नहीं है डिजिटल सिगनेचर का जमाना आने के बाद महर की वैलिडिटी पूर्ण तया समाप्त हो चुकी है महर आपको बनवानी हो किसी भी इनसान की धाई सो रुपिया में बनती है बढ़िया महर और नॉर्मल इंक पैड़ वाली जो महर है वो 30, 35, 40 रुपिया में महर बन जाती आप जाके कहना कि रागव गोईल की महर बना तो बना देगा वो महर की वैलिडियू सुप्रीम कोट ने इसलिए बंद कर दी महर लोग लगा रहे हैं लोग लगवा रहे हैं वो एक अलग विशे है महर कानून में आप केस करने पर अड़ जाओगे मैं नहीं लगवाँगा महर जजज साब तो जजज बोलेगे हाँ क्यों लगवार लगानी भी नहीं क्यों तुम लगवा रहे हैं महर यह जगड़े के समय तय होता है पहली बाता है समझ गए इसलिए LLP को बोलते हैं Body Corporate क्योंकि इसमें पार्टनर के मरने से LLP नहीं बंद होती पार्टनर के exit करने से LLP बंद नहीं होती पार्टनर की entry करने से LLP बंद नहीं होती आपने तो अकाउंट्स पढ़े हैं सर जब जब नया पार्टनर आता है रिवैलुवशन अकाउंट बनाना पड़ता है यहां नहीं बंती LLP के अकाउंट्स में कोई रिवैलुवेशन अकाउंट नहीं होता पार्टनर आ रहाए आए नहीं आए उसकी बला से जा हम नहीं बनाएंगे रेवैलुवेशन minimum दो होने चाहिए अगर वो मर जाता है तो फिर वो rule है ना कि 6 महीने में दूसरा ले आओ वरना illegal बन जाएगी clear I वो जो ये तेह करेंगे इनकी मर जी ऐसा जरूर नहीं है कि हम capital बराबर ला रहे हैं तो profit बराबर बटेगा वो जो agreement अभी तो हमने पढ़ा न वो partnership agreement उपर एक उपर एक definition थी partnership agreement की उस agreement में जो आप कमन करें वो लिख लो register ही नहीं होगी फर हम यहाँ वो चक्कर नहीं है लिखना ही पढ़ेगा हाँ और फिर बचे हुए तया करेंगे कि इसको क्या देना है पुरानी partnership में यह rule था जो यह सवाल पूछ रहे हैं आप भी समझीए पुरानी partnership में rule था कि अगर agreement में कुछ नहीं लिखा तो equal profit बटेगा यहाँ पर यह option ही नहीं है agreement में कुछ नहीं लिखा का agreement में लिखना होना compulsory registration ही नहीं होगा आईए section 3 of LLP it says LLP to be body corporate point 1 LLP shall contain all features LLP shall contain all features of a body corporate LLP shall contain all features of a body corporate right it means point 2 it means it shall have it means it shall have perpetual succession it shall have perpetual succession and separate legal identity separate legal identity separate legal identity separate legal separate legal identity आपके नाम पर अस्तित्व है आपका तो आपके नाम पर assets आ सकती हैं आपके नाम पर liabilities आ सकती हैं आपका खुद का मकान दुकान हो सकता है Perpetual succession का मतलब अमर रहना हमेशा जिंदा रहना वो ही जो लोग मरते हैं तो यह नहीं मरती और पता है इन दोनों शब्दों के उपर एक लंबी PhD हम करेंगे जब हम company law पढ़ते हैं it may or may not have it may or may not have a common seal rubber stamp की आजकल कोई जरूरत नहीं है it may or may not have common seal clear अगला section section 4 non applicability of partnership act 1932 तो आपने देखा ज्यादा बड़े बड़े sections नहीं है अराम से अपना खतम हो जाएगा non applicability of non applicability of partnership act partnership act 1932 non applicability of partnership act 1932 इसके अंदर बस एक line का paragraph लिख दीजे partnership act 1932 does not at all apply does not at all मतलब जरा सा भी नहीं लगता does not at all apply on LLPs clear हो गई जी बात ठीक अगला section 5 section 5 का नाम है partners हां इतना सही है section number 5 इसमें लिखेंगे partners point number one any individual or body corporate any individual or body corporate can become partner in LLP मतलब partner कोई भी बन सकता है इनसान भी और ऐसी संस्था भी जिसका separate identity हो मतलब दो company भी partner बन सकती है LLP में फिर उन company के representative चलाएंगे उस LLP को इसलिए क्योंकि पैसा चाहिए न अपने को तो industry लगानी है देश के अंदर अब मालों दो इनसान के पास capital लगाने के लिए नहीं है लेकिन दो company के पास capital लगाने को तो करने दो उनको joint venture क्या दिक्कत है देश की तरक्की के लिए जादातर infrastructure के project जो देश में लग रहे हैं वो 90% project joint venture में चल रहे हैं अकेले कोई आदमें बनाई नहीं ना पुल आजकल देश के सारे एरपोर्ट सारे flyover सारी सडकें सारे expressway सब joint venture में हैं सब मतलब सब आपको exception मिलेंगे दो चार कोई होंगे तो सब का मतलब सब except for one or two कोई आप rare case निकाल के लिए आएं देखो जाब इसमें तो नहीं है पार्टनर्शिप अहां तो यह पहली बात कोई भी पार्टनर बन सकता है इनसान भी और संस्थाएं भी है कि दूसरी बात उसके नाम में LLP होना चाहिए उसके नाम के आगे LLP होना चाहिए पक्का और इनका registration नंबर वैसा होता है तीन चारंकों का LLP-0301 बस LLP-0401 ऐसे छोटे कम है न संख्या में इसलिए इनका वैसा नहीं हो 21 को वाला फैला वह registration नंबर चलिए दूसरा पॉइंट following people cannot become following people cannot become partner नीचे दिये गए लोग partner नहीं बन सकते कोई LLP-0301 नहीं है बस खाली दो नाम है कौन लोग partner नहीं बन सकते देखते हैं कौन-कौन लोग partner नहीं बन सकते हैं उसमें पहला नाम है person incompetent to do contract incompetent to contract अंडर contract act 1872 के अंदर जो आदमी contract नहीं कर सकता जो इंसान contract नहीं कर सकता हुई पागल insolvent आदमी insane जो सब थे उसमें और दूसरा दूसरा थोड़ा विशेश है person who has applied for insolvency and his application is pending application is pending यह अच्छी बात है आपके एक्जाम में बता रहा हूं आज तक ही आया नहीं है topic यह एक्जाम में कभी नहीं आया लेकिन इसके आने में देर थोड़ी लगे पिछले 10 साल में एक्जाम में क्या आया हमेशा वो देखकर जाने से भला नहीं होता न वो पूरी कहानी सी देदेगा आपको राम कहानी प्यारी सी बनी हुई उसमें वो लड़ाई करवाएगा दो लोगों में रमेश और मुकेश में रमेश कहेगा मैं पार्टनर बनूंग मुकेश कहेगा तू तो इंसल्वेंशी में चला गया तेव कैसे पार्टनर बनेगा वो कहेगा नहीं नहीं मैं भी इंसल्वेंशी में थोड़ी गया हूं मेरी तो खाली एप्लीकेशन गई है वो तो अभी पेंडिंग है तो पेंडिंग हो तब भी उसे पार्टनर नहीं मा से अगला सेक्षन मिनिमम नंबर आप पार्टनर्स नहीं क्योंकि वह कॉंपिटेंटु कॉंट्राक्ट नहीं है सेक्षन नंबर छे लिए सेक्षन नंबर छे खतम तो शायद नहीं हो पाएगा सेक्षन छे बस थोड़ा सा शुरू कर लेते हाँ बड़ा मतलब आज के समय के हिसाब से बड़ा minimum number of partners minimum number of partners लिखिएगा each LLP should have each LLP should have minimum two partners कम से कम दो partner इन लोगों के पास होने चाहिए कम से कम minimum if number of partners go below minimum दो से नीचे हो जाएं अगर go below minimum कॉमा लगा के छोड़ दो यहाँ से आगे की बात अगली मुलाकात इच LLP should have minimum two partners if number of partners go below minimum नहीं नहीं यहाँ पर शेयर तो होते नहीं ना इसलिए उसके बेटे को नहीं मिलेगी बाकी के partners agreement करके चाहेंगे तो मिलेगी नहीं चाहेंगे तो नहीं मिलेगी यहाँ पर ऐसा नहीं है कि आप गद्दी under the brand name of COC Education Private Limited मेरे बच्चों इस success को हमने पाया commerce के students किसी भी course के हो वो पूरे और बरे इंडिया में बैठके हमारे courses से benefit ले रहे हैं या ले चुके हैं हमें जो दूसरों से अलग करता है हो है हमारा daily doubt session हमारा जो academic instructor team है आपके controls आपके growth पे वो नजर बनाया रखता है और आपको controls basis पे motivate करना आपको study के लिए मेरे बच्चों कुछ reviews पूरे all over India से आया है मैं चाहता हूं कि वो आप से share करूँ कोवन श क्लस 11 डे प्रत्रिय करें चाहता है मैं शॉच्चि कारशि जालर को पारा ज्राक बाते करो दो है मैं तो संतो सॉच्चि के भार नाइस टीचर वहां संतो सट कर श्चिक टीचिश स्टाल के बाकर भारे लागतों को मेंशुस ही होगा सब्सक्राइब करें आप भी हमारे साथ अपने सपनों को पूरा करें थैंक्यू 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 बच्छा झाल